हेलो अस्सलाम वालेकुम welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे कुछ Powdered Masale, जिसके लिए हमने हाफ़ कप ब्लैक पेपर लिया है। इसको हम अच्छे से सौटे कर लेंगे। फाइव टू सिक्स मिनट के लिए जो है हम इसको अच्छे से सौटे कर लेंगे। हल्की हल्की स्मेल जब इसकी आने लगे तो हमें ज़्यादा भी हमें इसे नहीं भूनना है। अब हम ज़ीरा क्यूमन जो है हाफ़ कप लेंगे, हम अच्छे से भून लेंगे। जब इसका कलर थोड़ा सा हल्का ब्राउन हो जाए तब हम इसे निकाल देंगे। इस तरीके से हमें इसका कलर चाहिए। अब हम एक बाउल में इसे निकाल लेंगे। अब धनिया, इसको भी हम हल्का हल्का सेक लेंगे, हल्का हल्का हम इसे भून लेंगे। इसका भी कलर थोड़ा सा चेंज हो जाना चाहिए, ज़्यादा इसका कलर नहीं चेंज करना है हमें, थोड़ा सा जो है लाइट ब्राउन कलर करना है। और हल्की हल्की खुशबू जब आने लगे तो हमें गैस का फ्लेम बंद कर लेना है। और ये जो तीनों हमारे मसाले हैं इसको हम जो है ठंडा होने के लिए रख देंगे। दस मिनट के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे ठंडा होने के लिए। अब हम एक मिक्सी का जार लेंगे और उसमें सबसे पहले हम ब्लैक ब्लैक पेपर का फ़ाइन पाउडर बनाएंगे। हम तकरीबन पाँच से छः मिनट ग्राइंड कर लेना है हमें इसे। ये देखिए इस तरीके का हमें टेक्सचर चाहिए। अब हम अब हम भुना हुआ ज़ीरा लेंगे, इसको भी आठ से नौ मिनट के लिए हम ग्राइंड कर लेंगे। और आठ से नौ मिनट के बाद जो है ये देखिए हमारा ज़ीरा पाउडर जो है वो रेडी है। अब हम धनिया ग्राइंड करेंगे और इसका जो है हम धनिया पाउडर बनाएंगे। और इसे तकरीबन हम एक महीने के लिए जो है यूज़ कर सकते हैं, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होता है। किसी भी कांच के कंटेनर में, कांच के जार में जो है हम इसको स्टोर करके रख सकते हैं। और ये देखिए हमारा जो धनिया पाउडर है वो रेडी है। और धनिया पाउडर, ज़ीरा पाउडर और ब्लैक पेपर पाउडर बहुत ही कम टाइमिंग में हमने तीनों मसाले जो है बनाकर तैयार कर लिए हैं और जिसको हम कभी भी जो है फ़ौरन यूज़ कर सकते हैं। और हमारी कुकिंग जो है वो बहुत ही इजी हो जाती है जब हम इस तरीके से सारे मसाले जो हैं वो बनाकर रखते हैं। और इसको अब हम जो है कांच के कंटेनर में या कांच के जार में जो है एयर टाइट कंटेनर में हम इसको स्टोर कर लेंगे।
और मसाले जो है वो मार्केट से बहुत ही कम दाम में बन के तैयार होते हैं और बहुत ही हाइजीनिक और हेल्दी वे में जो है ये बन के तैयार होते हैं। इस तरीके से जो है हमने सारे सारे हमारे जो जार है वो स्टोर कर लिए हैं। और एयर टाइट कंटेनर में जो है आप इसको रख सकते हो। और मार्केट से बहुत ही कम दाम में जो है ये हमारे सारे पाउडर मसाले बनके तैयार होते हैं। इस तरीके से इसके ऊपर जो है लेबल करके भी आप इसको रख सकते हो। सो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे रेसिपीज़ अच्छी लगती होंगी तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए।
Thanks for watching.